नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ दिग्गज एक रियलिटी सेक्टर के STOCK के बारे में, जिसके ऊपर मैं बहुत बार वीडियो बना चुका हूँ, जिसके ऊपर मैं बहुत बार आपको वीडियो बना के दे चुका हूँ। तो उसी के बारे में आज बात करूँगा, क्योंकि पिछले दिनों में उसका क्वार्टर टू का रिजल्ट भी आया है और मैं आपको हमेशा कहता आया हूँ कि आप नए निवेशक हैं, मतलब नए इन्वेस्ट करना चाहते हैं कोई भी STOCK में, तो आप पहले उस कंपनी का एक बार आ, कोई भी क्वार्टर जब आ, आने वाला जो क्वार्टर का रिजल्ट है उस रिजल्ट को आने दीजिए, उसके बाद निवेश करना। तो क्वार्टर टू का रिजल्ट आ चुके हैं और इसी के बारे में आज बात करूंगा। कंपनी ने अच्छा खासा एक शानदार क्वार्टर टू का रिजल्ट पब्लिश किया है, तो उसी के बारे में यहाँ पे बात करने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा देखना और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको डेली बेसिस स्टॉक मार्केट के इन्फॉर्मेशन चाहिए तो इस चैनल में बने रहना। तो चलो देखते हैं आज के STOCK के बारे में। तो आज के जो STOCK के बारे में बात करूंगा वो है गोदरेज प्रॉपर्टीज। देखिए रियलिटी मतलब रियलिटी सेक्टर मतलब रियल एस्टेट बिजनेस में जितने सारे कंपनीज हैं, जितने सारे मार्केट में लिस्टिंग कंपनी है, उसमें से मैं जिस कंपनी के ऊपर ज़्यादा मतलब विश्वास करता हूँ वो है गोदरेज प्रॉपर्टीज़, क्योंकि इस कंपनी का बिजनेस मॉडल मुझे बहुत अच्छा खासा लगता है और बिजनेस जो पैटर्न है वो भी मुझे अच्छा खासा लगता है अदर देन अदर सेक्टर के, मतलब अदर देन इसका कंपटीटर जितने सारे हैं। तो उसके हिसाब से मैं आपको इस सेक्टर से बिलोंग करने वाला जितने सारे कंपनीज है आप और ओबेरॉय मान लीजिए, तब उसके बाद आप माइक्रोटेक डेवलपर भी मान लीजिए, मतलब लोधा ग्रुप भी मान लीजिए, साथ ही साथ डीएलएफ और भी बहुत सारे कंपनीज है, उसको आप कंपैरिजन करो तो उससे नंबर वन पोजीशन में जिस कंपनी का नाम मैं लेना चाहता हूँ वो है गोदरेज प्रॉपर्टीज। और इस कंपनी के प्राइस रेंज अभी भी आपको 2400 में मिल रहा है। फ्यूचर में आपको और भी तगड़ा यहाँ पे परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा, क्योंकि इसका परफॉर्मेंस एक बार देख लीजिए। हाँ, यहाँ पे देखिए ये जो डेटा है ये डेटा चेंज होने वाला है, क्योंकि ट्रेडिंग होने के बाद ये डेटा चेंज हो जाएगा। मैं पहले से आपको वीडियो बना के दे रहा हूँ, तो आप जब इस वीडियो को देखेंगे तो ये डेटा ऑब्वियसली चेंज हो जाएगा। तो इंटरडे वाला को वो तो काम हो गया, थोड़ा सा अप्स एंड डाउन तो चलते रहेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका परफॉर्मेंस मुझे किस तरह के अच्छे से लगा। यहाँ पे देखिए कोरोना के सिचुएशन में एक अच्छा खासा गिरावट हुआ, उसके बाद देखिए रॉकेट की तरह इस कंपनी भागा, क्योंकि रियलिस्टिक कंपनी उतना अच्छे से नहीं भागते हैं। इतने सारे रियलिटी सेक्टर के STOCK है, आप एक बार उसके ऊपर स्टडी करेंगे तो आपको पता चलेगा। तो कोई भी रियलिटी सेक्टर उतना तेजी से आपको भागने को देखने को नहीं मिलेगा, जो सिर्फ गोदरेज प्रॉपर्टीज में इतना तेजी आपको देखने को मिला है। हाँ, लोधा ग्रुप भी अच्छा खासा है, मगर लोधा ग्रुप अभी हाल ही में लिस्टिंग हुआ है, एक साल भी नहीं हुआ, तो उस कंपनी के ऊपर ज़्यादा विश्वास अभी भी नहीं आ, होना चाहिए, क्योंकि कंपनी का दो तीन साल मिनिमम काम करने दीजिए, उसका करीबन करीबन सात आठ क्वार्टर का रिजल्ट देख लीजिए, दस क्वार्टर का रिजल्ट देख लीजिए, उसके बाद उसके ऊपर आप एक बार विश्वास कर सकते हैं। तो गोदरेज प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात करें तो कंपनी ज़बरदस्त है और इस कंपनी का जो सबसे खास जो चीज़ लगा वो है इसका क्वार्टर टू का रिजल्ट। यहाँ पे देख सकते हैं गोदरेज प्रॉपर्टी क्वार्टर टू का जो रिजल्ट आया वो प्रॉफिट ग्रोथ या 403% ग्रोथ, कितना ज़बरदस्त यहाँ पे ग्रोथ, वाई ऑफ वाई मतलब year of year basis 34 crore का प्रॉफिट ग्रोथ, शानदार यहाँ पे प्रॉफिट किया, ज़बरदस्त प्रॉफिट किया, करीबन फोर फाइव स्टार रेटिंग वाला यहाँ पे परफॉर्मेंस आपको देखने को मिला। तो इस कंपनी के ऊपर आपको जरूर स्टडी करके निवेश करने के लिए सोचना चाहिए, क्योंकि कंपनी का जो रिजल्ट है उसके बारे में एक बार आपको दिखा दूँ तभी आपको पता चलेगा। यहाँ पे देखिए कंपनी के इनकम के बारे में बात करूँ, यहाँ पे इस क्वार्टर में करीबन 340 करोड़ का टोटल इनकम हुआ, पिछले क्वार्टर में 230 था, मतलब यहाँ, यहाँ पे पहले ही 110 करोड़ का यहाँ पे जाम देखने को मिला, ठीक है। उसके बाद पिछले सालों में तो 228 था, मतलब पिछले सालों से कंपैरिजन करूँ तो यहाँ पे करीबन करीबन वन हंड्रेड, वन हंड्रेड ट्वेल्व करोड़ का टोटल इनकम ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिला। तो यहाँ पे भी ग्रोथ और यहाँ पे भी ग्रोथ, ये दोनों चीज़ में ग्रोथ आप एक बार फाइव स्टार रेटिंग वाला ग्रोथ यहाँ पे दिख रहा है। तो मुझे एक पहले से ही एक पॉजिटिव सिंबल मिल चुका है इस कंपनी के बारे में। उसके बारे में बात करूँ तो एक्सपेंस के उसके बारे में जो बात आती है वो है एक्सपेंस। कंपनी का जितने सारे एक्सपेंडिचर होते हैं, मतलब जितने सारे एक्सपेंस होते हैं, उसको एक्सपेंस को जोड़ के करीबन करीबन 220 करोड़ का एक्सपेंस हुआ। पिछले क्वार्टर में 150 करोड़ का एक्सपेंस हुआ, पिछले साल में 198 करोड़ का एक्सपेंस हुआ। मतलब पिछले सालों में जिस तरीके से इनकम हुआ उससे ज़्यादा देखा जाए एक्सपेंस हुआ था, तो इसीलिए कंपनी ने प्रॉफिट भी कम किया। आप देख सकते हैं टोटल प्रॉफिट आफ्टर टैक्सेस, मतलब टैक्स पे करने के बाद कंपनी के हाथ में जो प्रॉफिट है वो यहाँ पे देख सकते हैं करीबन करीबन 89.25 करोड़ का इनकम हुआ। पिछले क्वार्टर में था 55.69 करोड़ का और पिछले सालों में 10 करोड़ का इनकम हुआ। तो यहाँ पे ज़बरदस्त जंप करीबन करीबन देखा जाए सेवेंटी, सेवेंटी नाइन मान के चलिए 79 करोड़ का टोटल प्रॉफिट जंप। तो इतना शानदार जंप देखने को मिला। पिछले सालों से कंपैरिजन करूँ यहाँ पे भी आपको एक अच्छा खासा तेजी जंप देखने को मिला, करीबन करीबन थर्टी करोड़ का जंप देखने को मिला। तो ओवरऑल बात करूँ कंपनी के बारे में, कंपनी यहाँ पे एक ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया है, उस, उसी के लिए कंपनी का ईपीएस भी बढ़ा है 3.21 इस क्वार्टर में, पिछले क्वार्टर में 2.04 था, पिछले सालों में 0.43 था। तो यहाँ पे भी ईपीएस अच्छा खासा गेन हुआ और यहाँ पे भी ईपीएस ग्रोथ हुआ। ईपीएस का मतलब है अर्निंग पर शेयर, मतलब आप कितना रुपया इन्वेस्ट कर रहे हैं उसके बदले आपको कितना अर्निंग पर शेयर मिल रहा है। देखिए इसका जो प्राइस रेंज है, इसका जो इन्वेस्टमेंट प्राइस है, उसके तुलना से बात करूँ तो बहुत कम ईपीएस आपको मिल रहा है, बहुत कम, क्योंकि टू थाउजेंड रुपीज़ मतलब ढाई हज़ार रुपीज़ आपको इन्वेस्ट करके मात्र तीन रुपया का अर्निंग मिल रहा है, मतलब कितना स्लो मोशन कंपनी है। देखिए रियलिटी सेक्टर में आपको निवेश करना है तो आपको इस दिक्कत को झेलना पड़ेगा, क्योंकि रियलिटी सेक्टर उतना तेज़ी से नहीं भागेगा जिस तरीके से आईटी सेक्टर, जिस तरीके से और भी मेटल सेक्टर और भी बहुत सारे सेक्टर भागते हैं, उस तरीके से आपको रियलिटी सेक्टर में कोई भी STOCK में उतना तेज़ी देखने को नहीं मिलेगा। तो आप रियलिटी सेक्टर में निवेश करना ही चाहते हैं तो आपको पेशेंस होना जरूरी है, क्योंकि पेशेंस के बगैर यहाँ पे आपको फ़ायदा नहीं मिलने वाला है। तो कंपनी के बारे में एक बार डेटा मैं आपको दिखा दूँ। कंपनी करीबन करीबन सिक्सटी सेवन थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन लेके बैठा हुआ है। कंपनी का रिटर्न यहाँ पे देखिए रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड बहुत वीक, रिटर्न ऑफ इक्विटी बहुत वीक। देखिए मैं ये नहीं कहूँगा कंपनी का return of equity, return of capital weak है मतलब कंपनी खराब हो गया। कंपनी ठीक ठाक लेवल में चल रहा है, मगर जिस तरीके से भागना चाहिए था उस तरीके से भाग नहीं रहा, क्योंकि रिटेल रिटेल सेक्टर मतलब सॉरी रियलिटी सेक्टर बहुत तेज़ी से आ, मतलब डाउनफॉल है, डाउनफॉल था, इसीलिए इस इस सेक्टर में बहुत दिक्कत झेलना पड़ा और अच्छा खासा प्रॉफिट नहीं देखने को मिला, तो इसीलिए इस कंपनी को उतना फ़ायदा नहीं हुआ। तो इसीलिए इस कंपनी का देखिए अभी भी return of equity and return of capital दोनों ही वीक लेवल में है। कंपनी का फेस वैल्यू पाँच रुपया है। कंपनी डिविडेंड एक बार भी नहीं दिया, क्योंकि कंपनी डिविडेंड कैसे देंगे, कंपनी का परफॉर्मेंस उतना अच्छा खासा नहीं होते हैं, तो इसलिए डिविडेंड भी अच्छा खासा आपको नहीं मिलता। तो देखिए कंपनी का कंपनी के बारे में बात करूँ तो नंबर वन पोजीशन में है डीएलएफ, उसके बाद देखिए गोदरेज प्रॉपर्टीज। मगर यहाँ पे देखिए डीएलएफ का मार्केट कैपिटलाइजेशन वन लाख करोड़ है, मगर इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन मात्र सिक्सटी सेवन थाउजेंड करोड़। तो इस दोनों के कंपेरिजन करूँ तो दोनों ही कंपनी से अच्छा कंपनी है गोदरेज प्रॉपर्टीज। डीएलएफ के आप चार्ट पैटर्न देखेंगे तो आप चौंक जाओगे। टोटली देखा जाए तो डीएलएफ अभी डूब चुका है, उसका भी परफॉर्मेंस आप देखेंगे तो आप चौंक जाओगे। तो डीएलएफ से आप दूरी रहिए। आप रियलिटी सेक्टर में जाना चाहते हैं तो आप रियलिटी सेक्टर में आप विश्वास करके इन्वेस्ट करना ही चाहते हैं तो आप गोदरेज प्रॉपर्टीज़ के ऊपर स्टडी करिए, इसके ऊपर आप निवेश करने के लिए सोचिए। तो यहाँ पे देखिए सेल्स ग्रोथ, कंपनी का सेल्स ग्रोथ आप देखेंगे तो क्वार्टर बेसिस मतलब हर क्वार्टर बेसिस देखिए प्रॉफिट जरूर मिलेगा। सिर्फ यहाँ पे 2020 मतलब 20 से और 2000 मार्च 21 ये दोनों क्वार्टर में जब यहाँ पे फर्स्ट लॉकडाउन और यहाँ पे सेकेंड लॉकडाउन जो स्टार्ट हुआ उसका इफेक्ट इस कंपनी को ऊपर ज़बरदस्त पड़ा, क्योंकि देखिए लॉकडाउन के चलते कोई बाहर नहीं निकल पाया तो property कैसे खरीदारी करेंगे, तो इसीलिए इसमें अच्छा खासा एक डाउनफॉल देखने को मिला। यहाँ पे देखिए कंपनी का सेल्स ग्रोथ डाउन में है, प्रॉफिट ग्रोथ भी देखा जाए डाउन में है और रिटर्न ऑफ इक्विटी एकदम लो लेवल में है। फिर भी कंपनी अच्छा खासा रिटर्न दे रहे हैं। आपको एवरेज बात करूँ करीबन करीबन थर्टी परसेंट का यहाँ पे आपको रिटर्न यहाँ पे मिल रहा है। तो थर्टी परसेंट का रिटर्न यहाँ पे मिल रहा है, मतलब जिस कंपनी में थर्टी परसेंट से ज़्यादा यहाँ पे रिटर्न आपको मिल रहा है उस कंपनी में आपको एक बार सोचना चाहिए। देखिए गोदरेज प्रॉपर्टीज़ के बारे में बात करूँ तो कंपनी ख़राब नहीं है, कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा है, मगर थोड़ा सा स्लो मोशन में चलते हैं। आपको पेशन है तो इस कंपनी के ऊपर आप जा सकते हैं। यहाँ पे देखिए प्रमोटर जो है करीबन 58% होल्डिंग है। आपको मैं हमेशा कहता हूँ कि फिफ्टी परसेंट के फिफ्टी, फिफ्टी से 55% के ऊपर आपको होल्डिंग होना चाहिए कोई भी शेयर में प्रमोटर की हिस्सेदारी, तभी उस कंपनी को अच्छा खासा माना जाता है। तो थर्टी, थर्टी परसेंट देखिए एफ आई एस माल उठा के रखा और डी एस देखिए four point three three percent, public seven point two two percent. तो देखिए हर कोई सेक्टर यहाँ पे माल उठा के रखा, एफ आई एस जबरदस्त माल उठाया, थर्टी परसेंट होल्डिंग है। देखिए एफ आई जो है मतलब फॉरेन इन्वेस्टर है, इतने सारे फॉरेन इन्वेस्टर है यहाँ पे आप देख सकते हो उसका नाम, आ, उस कंपनी ने यहाँ पे माल जबरदस्त उठाया है। तो कंपनी के बारे में आ, मैं आ, एक बात कहूँगा, कंपनी ख़राब नहीं है, कंपनी अच्छा है। आप रियलिटी सेक्टर से इन्वेस्ट करना ही चाहते हैं आ, तो आप इसके ऊपर, इस कंपनी के ऊपर स्टडी करके निवेश कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ सारी जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना। मिलते हैं अगले STOCK लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।